हेलो फ्रेंड गुड मॉर्निंग तो जैसा कि अभी सुभा के बज रहे हैं सारे चार और मेरी यहां से अपनी ड्यूटी स्टार्थ होती है मॉर्निंग की जो हमाड़ी रोज की रिगूलर की रूटिन्ग है तो जैसा कि अभी सब सु रहे हैं और मैं अभी गरम पानी कर रही हूँ तो मैं रोज सुभा उच सर पहले गरम पानी करती हूँ और एक गिलास हलका गुनगुना पुरा गरम नहीं करना है गुनगुना पानी और वो पीलूँगी उसके बाद फिर मैं सारे डॉर खोलूँगी तो पहले मैं यहां पानी गरम कर रही हूँ जैसा कि अभी ठन बहुत ज़्यादा बढ़ा दी है और ठन भी लग रही है तो आप सोच रहे होंगे कि मैं ठन बोल रही हूँ और बोडी विल्डर की तरह स्वेटर भी पहनी नहीं हूँ ना साल ओरी हूँ तो जैसा कि अभी मैं स तो तुरंत सोकर उटी हूँ और ब्रस करके आई हूँ तो पहले मैं पानी सुच रही हूँ पीलू उसके बाद थोड़ा सा एक्सोसाइच करूंगी और थोड़ा सा मैं बाहर टहलूंगी सुबा सुबा यह मेरी रोज की रूटिंग रहे है तो सो फ्रेंड जैसा कि जब से यूटूब आया है तब से सहर भी गाउं के जैसा लगने लगा है तो जैसा कि अभी आपने मुर्गे की आवाज सुनी होगी तो जैसा गाउंवाली फील आती है ना तो मैं आ गई हूं बालकुनी में तो भी बज रहे हैं पाच ठोड़ा थोड़ा भी हो रही है शुडिये देवनी को अब है तो अभी सभी चले गए अपने अपने कमों में पूल भी चले गई श्कूल यह भी चले गई द्यूटी अब मैं बच गई घर में अकेली और जैसे कि थड़ी बहुत आ चुकी है ना बहुत जोरू की थड़ी और करकरारी वाली थड़ी पर रही है तो मु और यहां मौनी के सभी काम हो चुके है पूजा बोजा हो चुकी है सब चले सके है नास्ता पानी हो चुकी है टीफिन भी सबकी बहना ली थी सबको दी दी हूँ अब मैं बच्ची हूं श्रेप खाने के लिए तो जैसे कर ब्रे गुरू बारता तो कर था उपास तो लगी है जोरो के भूख तो अब मैं जा रही हूं नास्ता करने ही रासे मिलती है तो सो फ्रेंड अभी मैं और पुर्वी धर से बहार निकले हुए तो अभी हम दों के जा रहे हैं चले कहां जा रही हूं वहां के आपको दिखाती हूं तो रास्ता में व्लॉगिंग करना चानी लग तो पास के दुकान में आई हूं जादा दुनी हूं तो यहां दिखा रही थी भावी पर कुछ पसंद नहीं आ रही थी देखती हूं कुछ पसंद आ जाए तो सो फ्रेंड मार्केट से आने के बाद मार्केट पतलब में मार्केट में हमारे घर के पाद छोटी सी मार्केट ह वहां गई थी तो वहां साने की बाद मैं थोड़ा अराम करने लगी बहुत ज्यादा ठंड है और अभी भी रजाई के अंदर से निकलने की इच्छा नहीं हो रही है पर क्या करूपती बच्चे के लिए खाना तो बनानी पड़ेगी आज खाना नहीं बनाओंगे क्योंकि हम लोग अब आप Гरें सोही स्पेशल जichen 0088-2288-1993 टो आज बनाने वाली हैं पानी पुरी थी को खानी थी तो बहुत आपे नहीं खाने किच्छ होई तो मैं बोली कि पैकेट लेले चल घर में बनाती हूं तो सारे समान थे घर में आलू वाली नू पैकेट है और समोसा भी लेकर आई थी तो समोसा चाहे खाके मैं थोड़े रजाय के अंदर आ गई तो अभी भी उठनी किच्छा नहीं हो रही है करना तो पड़ेगा तो चलिए फटक फट दिखाती हूं आपको अपनी तैयारिया पानी पैकेट तो यहां है पैकेट रेदी मैट लेकर आए हूं और आलू उबल चुकी है और यहां इमली है तो इमली को जारे हैं फुलाने के लिए स्टोड़ी और यहां मैंने धन्या पत सब्सकेट बनाओंगी चटनी वाखे विश्तर सूट के आना ही पड़ा तो चलिए पड़ा पड़ कर लेते तैयार यह बजने वाली है नौ क्योंकि अब यह भी आजाए ही पानी पूरी की पानी तैयार हो गई अभी मसाला डाना वाकी है और यहां मीठी चटनी बन चुकी ह मर पूर्वी तो बस पूर्वी बची है कैसा बना है घृ यह जाए चुप चुप गुपचुप चुप गुपचुप गुपचुप मुं में जाते ही यह मुं फुल जाता है देख सकते हो फ्रेंड यह सब हमारी प्लेट है बनाई फटा-फट खानी के लिए बैट गई विडियो बनानी की याद नहीं रही किसी को सब्सक्राइबर को यही दिखा दो घर दो जल्ले जल्ले सूट की तो चलिए मैं अपने वीडियो की एंड नहीं पर करती हूं फिर आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी तो बाई सी यू गुट नाइट तो हमारे इस वीडियो को धेर सारा प्यार दीजिए गुट नाइट स्वीड रेंज